नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel Gardening Is My Passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, आज मैं आपको Adenium के केयर के बारे में बताऊंगा। जब बरसात ख़त्म हो चुकी है ऑलमोस्ट, ये अक्टूबर का महीना है, अभी भी हालांकि काफ़ी सारी बारिश हो रही है अभी यहाँ पर। और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मेरे Adenium बाहर रखे हुए हैं ओपन फील्ड में। अब आपको क्या करना है, जहाँ जहाँ थोड़ा भी पानी रुका हुआ है आपको ये गमले से बिल्कुल निकाल देना है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि नीचे के ये जो है बंद हो गया मुँह, और ये जो होल बंद हो गया, इसके कारण ये पानी जम गया। ये आपसे बचाना है। और मैं आपको पूरे पौधे दिखाता हूँ, कहीं पर भी आपको कोई फंगस का अटैक नहीं देखा, कुछ नहीं देखेगा। उसका कारण भी बताऊँ। ये देखिए Adenium का कॉडेक्स कितना अच्छा है, कितना ताज़ा है। इसको आप रिपोर्ट कर लीजिए, अभी अभी टाइम है, अभी भी कर लीजिए। अब ठंड पड़ेगी और सर्दियाँ पड़ेगी तब आप रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए सीड पॉड आ गया है। पहला मैं दिखाता हूँ आपको सीड पॉड लाने के लिए क्या करना है। काफ़ी सारे जो पौधे हैं जिसमें काफ़ी सारे फूल आए, बिल्कुल नज़दीक नज़दीक रख दीजिए। और देखिए डबल डबल सीड पॉड आ रहा है, इसमें चार सीड पॉड है यहाँ पर देखिए। और ये मैच्योर करेंगे, करीब एक महीने बाद इसमें से सीड तैयार हो जाएगा। ये देखिए मैंने सीड पॉड तोड़ा है अभी अभी। और ये देखिए इसके जो बीज हैं, ये देखिए बीच में ये है बीज। एक बात मैं आपको बता दूं कि सीड जो होते हैं Adenium के सीड, आपको जब भी सीड पॉड तोड़े और ये साथ साथ लगाना है, पंद्रह दिन के अंदर आपको इसको ग्रो कर देना है। बालू में या फिर कोकोपीट में कहीं पर भी रेत में ग्रो करे तो आपको पंद्रह दिन के अंदर ग्रो कर लेना है। क्योंकि आप ऑनलाइन जो सीड खरीदते हैं, क्योंकि वो थोड़ा पुराने होते हैं, दो तीन महीने पुराने, इसलिए आपके सीड्स ग्रो नहीं करते। तो आपको ताज़ी सीड चाहिए, जहाँ पर भी नर्सरी है आप सीड ले आइए और आप ग्रो कीजिए। अब मैं दिखाता हूँ आपको दो तीन जानकारियाँ कि Adenium में जो होता है सबसे ज़्यादा अटैक आता है, ये फंगस का अटैक आता है। तो फंगस का अटैक के लिए आप साफ फंजीसाइड आता है, ये सिस्टेमिक और कॉन्टैक्ट फंजीसाइड का मिश्रण है। ये दो ग्राम पर लीटर लेके आप पंद्रह दिन या बीस दिन के अंतर एक बार स्प्रे कर दे, पूरे पौधे को नहला दे। ये देखिए सीड पॉड आया हुआ है। और ये कोई भी पौधा में देखिए कहीं पर भी कोई फंगस का अटैक नहीं है। और थोड़ी सर्दियाँ शुरू होगी तो पत्ते पीले होने शुरू हो जाएंगे। अगर पत्ते पीले होते हैं, आपको नहीं चाहिए कि पत्ते पीले हो, पत्ते झड़ जाए, तो आपको अभी जो अक्टूबर नवंबर महीना आएगा सर्दियों के महीने में, इसका जो आपको शेड है, जहाँ पर ट्रांसपेरेंट शेड आपका जो होता है, वहाँ पर कॉब ऊपर में प्लास्टिक का शेड होता है, उस तरह के शेड के नीचे रख दिए ताकि ज़्यादा सर्दी इसको ज़्यादा ठंड नहीं लगे, तो आपके जो पौधे हैं पत्ते झड़ेंगे नहीं। अब मैं आपको बताता हूँ जहाँ पर फंगस का अटैक आता है वहाँ पर आप साफ फंजीसाइड दे सकते हैं, या फिर ज़्यादा अटैक आ जाए इसमें तो आपको क्या करना है, एमिस्टर नाम का एक सिस्टमिक फंजीसाइड आता है, ये थोड़ा गाढ़ा द्रवण होता है सफ़ेद रंग का, इसको 10 ड्रॉप मतलब आधा एम एल पर लीटर में देखिए आप स्प्रे कर देंगे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप देख रहे हैं पत्ते ज़्यादा झड़ रहे हैं, काफ़ी सारे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तब आपको टाटा का एक ब्लाइटॉक्स नाम का एक फंजीसाइड आता है, या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड होता है, या फिर ब्लू कॉपर के नाम से आता है। दो ग्राम पर लीटर लेके आप पौधे को नहला देंगे और पौधे के नीचे डाल देंगे मिट्टी में, तो आपको कोई भी फंगस का अटैक नहीं आएगा। अब मैं आपको बताता हूँ जो बहुत ज़रूरी है कि आप सर्दी आने वाली है, आप इसमें क्या फर्टिलाइज़र डालेंगे। सर्दी में आपको पता है कि ये पौधे बिल्कुल डॉर्मेंट स्टेज में चले जाते हैं, तो इसमें ज़्यादातर कोई खाद, कंपोस्ट वगैरह, एन पी के वगैरह हम डालते नहीं है क्योंकि इसमें पत्ते कम रहते हैं। तो आपको क्या करना है, कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिखा दूँगा। एग्रोमिन मैक्स नाम का कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं, ये देखिए हमारे सीड पर पक गए हैं, इसको मैं तोड़ लेता हूँ। यहाँ से आप बीज करेक्ट निकाल के कल परसों के अंदर मैं इसके सीड्स को पूरा बो दूंगा। ये देखिए नज़दीक से मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए बीज बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इस तरह के सीड आप अभी कलेक्ट कर ले सकते हैं, या फिर दोस्त के या फिर रिश्तेदार के घर में कहीं पर भी पॉड हो तो आप साथ साथ इसको जब पक जाए, पूरा मैच्योर हो जाए, या जो कच्चे हैं वो ये, ये मैच्योर हो गए तो मैं ये भी नज़दीक से दिखाता हूँ आपको। अब ये देखिए सीड्स, इसको कलेक्ट कर लीजिए और सीधे डायरेक्ट इसको बो दीजिए सीड को, तो आपके पौधे छः सात दिन में आपके पौधे छोटे छोटे पौधे निकलेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, एग्रोमिन मैक्स टाइप का, या फिर इसमें प्लांटोविट नाम या बायोविटा नाम से या मोबोमिन नाम से, तीन चार नाम से आते हैं। तो इसमें iron, magnesium, zinc, molybdenum, boron, इस तरह के माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो आप दो या तीन ग्राम पर लीटर लेके, या फिर जो लिक्विड आते हैं दो या तीन एम एल पर लीटर लेके महीनों में एक बार आप स्प्रे कर दें या फिर मिट्टी में डाल दें, तो आपके जो पौधे हैं सालों साल एकदम बिल्कुल ताज़े रहेंगे। और जब फरवरी मार्च में टाइम आएगा गमले में फूल आने के लिए, तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फूल आएंगे। तो ये रहा पूरा ये तरीका जो आपको ये दो तीन चीज़ करनी है सर्दी के टाइम में। ये देखिए डबल फ्लावर है, अभी भी कुछ फ्लावर हमारे यहाँ खिल रहे हैं। तो इस तरह के आप दो तीन चीज़ का एहतियात रखें तो आपके पौधे काफ़ी स्वस्थ रहेंगे और काफ़ी फूल देंगे फरवरी मार्च अप्रैल में। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आए, पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi version में तो नया है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आप चैनल में आते रहिए, मैं रोज़ रोज़ नई नई जानकारी देता रहूँ। ये छत के पौधे हैं तो यहाँ पर भी देखिए काफ़ी सारे पौधे अच्छे हैं, तो आप इस तरह से देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।